चंडिगर में लड़कियों से छेड़ खानी करना और उन पर कमेंट्स करना तीन युवकों को भारी पड़ गया दरसल सिटी ब्यूडिफुल के सेक्टर 36 गर्ल्स कॉलेज के बाहर लड़कियों से छेड़ खानी और उन पर पैसे लुटाने के आरोप में पुलिस ने तीन युवकों को गिरफतार किया है दरसल ये घटना रविवार शाम करीब साड़े पांच बजे की है पुलिस को दी शिकायत में पीड़ित युवकियों ने बताया कि वो हॉस्टल में रहती है और रविवार शाम को किसी काम से सेक्टर 36 की मार्किट में सामान खरीदने आई थी जब वो पैदल मार्किट से अपने हॉस्टल की तरफ जा रही थी उसी दोरान बहां सफेद रंग की क्रेटा गाड़ी पहुँची जिसमें तीन युवक सवार थे जिन्हों ने उन पर भद्दे कमेंट करना शुरू कर दिया यही नहीं आरोपियों ने गाड़ी उनके पीछे लगा ली और उनकी हॉस्टल तक उनके पीछे पीछे छेड़खानी करते हुए पहुँच गए अपनी शिकायत में पिर्टा ने बताया कि दो आरोपी गाड़ी के सनरूफ से बाहर आ गए और सामने से आते हुए आरोपियों ने उन पर 20-20 रूपे के नोट भी वारना शुरू कर दिया शिकारत में बताय गया है कि जब वो आरोपियों से परशान हो गई तो उन्होंने उनकी वीडियो बनाना शुरू कर दिया जिसके बाद आरोपियों वग गाड़ी से उतरे और उनका फोन चीनने की कोशिश की साथी आरोपियों ने उन्हें धमकाना भी शुरू कर दिया जिसके बाद उन्होंने पूरी घटना की शिकार प्रिंसिपल को दी अधर्वाइज कोई इवटीजिंग करेगा मॉलेस्टेशन करेगा किसी ना आलते ओधे अकॉर्डिंगली ओधे खिलाफ है फायाद दाज करके अरेस्ट किता जाएगा कल होना नो जेल पे इसता 14 दिन दे जुडिशल रिमांट ची पीड़ता ने आरोपियो की मात्र 9 सेकंड की वीडियो बनाई लेकिन इन नो सेकंड में तीनो आरोपियों की क्लियर फोटो और उनकी गाड़ी का नंबर साफ नजर आ रहा है जिसके आधार पर पुलिस आरोपियों के घर श्री आननपुर साहिब पहुँच गई और तीनों को गिरिफतार किया पंजाब के सुटीवी के लिए च्रेंडगर सेक उल्दीब कुमार की रपोर्ट